नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू swingtrade. इस वीडियो में हम बात करेंगे टॉप ट्वेंटी स्टॉक है। इसमें से मैंने क्राइटेरिया सिलेक्शन किया हूँ, दस स्टॉक लिया हूँ, इसमें से लार्ज कैप स्टॉक है फ्रेंड्स, और बाकी जो फाइव स्टॉक्स लिया हूँ मिड कैप स्टॉक्स लिया हूँ, बाकी जो फाइव स्टॉक्स लिया हूँ उसको स्मॉल कैप स्टॉक लिया हूँ। इसी हिसाब से अगर किसी को अपना पोर्टफोलियो में ऐसे एक स्ट्रक्चर बना के अगर स्टॉक रखना है तो कौन सा कौन सा स्टॉक हमें लेना चाहिए फ्रेंड्स। अभी मार्केट कल ओपन होगा तो कौन सा स्टॉक अभी फेयर वैल्यूएशन पे है, हम वो स्टॉक को ले सकते हैं, इस वीडियो में हम बात करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स आपको सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पर नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम में मिल सकता है। उसी बेसिस पर आप स्टॉक को एनालाइज कर सकते हैं फ्रेंड्स। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। अगर पहला स्टॉक के बारे में बात करेंगे एशियन पेंट है फ्रेंड्स। और एक चीज़ मैं बताऊं, ये जो स्टॉक को सिलेक्शन किया हूँ ना, इसको कौन सा क्राइटेरिया पे सिलेक्शन हुआ है आप आपके मन में जरूर क्वेश्चन आ रहा होगा। फ्रेंड्स ये जो सारे स्टॉक मैंने सिलेक्शन किया हूँ, इसका पहला क्राइटेरिया है ये फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग स्टॉक होना चाहिए, इसका ट्रैक रिकॉर्ड बहुत अच्छा होना चाहिए जो कि दस पंद्रह साल का ट्रैक रिकॉर्ड होना चाहिए, और कंपनी मार्केट लीडर होना चाहिए अपना सेगमेंट में। उसके बाद में बचा फिर जो भी स्टॉक है, ये स्टॉक एबव आरओसी जो है, आरओसी इसका फिफ्टीन एबव होना चाहिए, बिलो फिफ्टीन को मैंने यहाँ पे सिलेक्शन नहीं किया हूँ। उसके बाद में लो डेट कंपनी होना चाहिए, कंपनी का ऊपर कर्जा बहुत कम होना चाहिए, लो डेट कंपनी होना चाहिए, मीन्स जीरो पॉइंट फाइव परसेंट से बिलो होना चाहिए लो डेट कंपनी। उसके बाद में कंपनी में प्रमोटर प्लेजिंग भी नहीं होना चाहिए। उसके बाद में कंपनी एक बढ़िया सा प्रॉफिटेबल कंपनी होना चाहिए। ठीक है, ये सब क्राइटेरिया लेके ये सब स्टॉक सिलेक्शन किया हुआ है फ्रेंड्स। ठीक है, जो पहला स्टॉक है यहाँ पे एशियन पेंट्स है फ्रेंड्स। जब स्टॉक जब ऑल टाइम हाई पे चल रहा था, मैं उस टाइम पे आपको अवॉइड करने के लिए बोल रहा था, लेकिन मैं अभी खुद बोल रहा हूँ स्टॉक को बाई करो, क्योंकि इतना बढ़िया सा करेक्शन पे अभी स्टॉक मिल रहा है। अभी देखिए थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड नाइन्टी पे स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा था, अभी थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड पे चल रहा है। अगर आप इसका अभी यहाँ पे देखेंगे स्टॉक बिल्कुल यहाँ पे टू हंड्रेड मूविंग एवरेज के पास में आ रहा है। ठीक है, अगर हम बात करेंगे यहाँ पे प्रॉफिटेबल प्रॉफिटेबल कंपनी है, उसमें कोई भी हमें शक नहीं है, बहुत बढ़िया से प्रॉफिट पोस्ट करता है हमेशा। ठीक है, और मार्केट लीडर है। ठीक है, तो इस हिसाब से ये स्टॉक को अपना पोर्टफोलियो में लेना चाहिए। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एफ आई का जबरदस्त जबरदस्त होल्डिंग है, ट्वेंटी पॉइंट फोर परसेंटेज का होल्डिंग है, और यहाँ पे प्रमोटर का होल्डिंग देखिए फिफ्टी टू परसेंट है। यहाँ पे डी आई के पास में देखिए सेवन परसेंटेज का होल्डिंग है, यहाँ पे nineteen point six eight percentage का जो पब्लिक के पास में है। एक बढ़िया सा कंपनी है, मार्केट लीडर है। अगर आप बात करेंगे यहाँ पे और एक चीज़ आप देख लीजिए, कंपनी ने दस साल में क्या रिटर्न दिया है, ट्वेंटी सिक्स परसेंटेज का सी ए जी आर रिटर्न दिया है फ्रेंड्स। ठीक है, ऐसा ही स्टॉक में अगर आप इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आप अगर खुद सोच समझ के करेंगे तो कभी भी लॉस नहीं होगा। ठीक है, और काफ़ी सारा फ्रेंड्स क्या सोचते हैं कि हमें पेनी स्टॉक दे दो, पेनी स्टॉक दे दो। फ्रेंड्स पेनी स्टॉक में भी आपका पैसे डबल होता है, इसमें भी आपका पैसे डबल होगा। आपको अपना कैपिटल को प्रोटेक्ट करना है, उसके साथ में ग्रोथ भी चाहिए। ये दोनों पैरामीटर हमेशा देखना है, हमेशा पेनी स्टॉक के पीछे नहीं पड़ना है। ऐसे अगर पेनी स्टॉक आप बोलेंगे तो आ जाइए मेरे साथ में, यहाँ पे मैं बताता हूँ आपको, मैं बताता हूँ। अगर आपको ऐसे पेनी स्टॉक देखना है तो आप मेरे साथ में जरूर जुड़ सकते हैं। जो पेनी स्टॉक में बहुत अच्छा सा पोटेंशियल है मैं आपको जरूर बता देगा। तो आप यहाँ पे आप मुझे मैसेज भी कर सकते हैं, यहाँ पे व्हाट्सएप का नंबर डिस्प्ले हो रहा है, तो यहाँ पे आप मुझे जरूर मैसेज कर सकते हैं। और आपका पोर्टफोलियो में अगर कोई गलत स्टॉक है ना फ्रेंड्स, अभी इमीडिएटली स्विच कर लीजिए, ठीक है, इमीडिएटली स्विच कर लीजिए। अगर गलत स्टॉक है इमीडिएटली वो स्टॉक को सेल करके एक अच्छा सा स्टॉक ले लीजिए। फंडामेंटली बहुत सारे स्टॉक है, जो स्टॉक का नाम मैं बता रहा हूँ ये सब प्योर फंडामेंटल स्टॉक है, इसमें कोई भी स्टॉक नहीं है। ये सब स्टॉक को अगर आपने पोर्टफोलियो में रखेंगे ना, हर तीन साल में आपका पोर्टफोलियो डबल होगा। तीन चार साल में, एवरी तीन चार साल में आपका पोर्टफोलियो डबल होगा, इसमें कोई भी शक नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए ये सारे स्टॉक को अपना पोर्टफोलियो में लेना है। इसीलिए मैंने टाइटल रखा हूँ कि ये स्टॉक को आप एफडी से, एफडी को तोड़ के भी ये स्टॉक में लगा सकते हैं। अगर आपका लॉन्ग टर्म का गोल है, गोल है, अगर एक साल से ज़्यादा का अगर गोल है, तो आप ये स्टॉक में बिंदास इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। अगर कोई भी स्टॉक आपका पोर्टफोलियो में अगर आपको लॉस हो रहा है, कुछ भी उसमें अगर शक है, तो आप मुझे ज़रूर यहाँ पे व्हाट्सएप में मुझे मैसेज कर लीजिए, उसमें हम फंडामेंटल एनालिसिस करके उस स्टॉक में क्या करना चाहिए उसके लिए बात करेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए, ये पहला स्टॉक रहा। पहला स्टॉक अपना पोर्टफोलियो में रहना चाहिए, जो कि इसका आर ओ सी भी थर्टी फाइव है, इसमें कोई भी शक नहीं है। अभी टू हंड्रेड मूविंग एवरेज के पास में आ रहा है। दूसरा स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स। दूसरा स्टॉक है, ये भी एक मार्केट लीडर है एनबीएफसी का, बजाज फाइनेंस, और ये रिटर्न देने में जबरदस्त, मतलब इसका मुकाबला में कोई नहीं है मार्केट में। अगर आप बात करेंगे, ये दस साल में fifty seven percentage C A G R का रिटर्न दिया है, ठीक है। जिन्होंने ये स्टॉक में इन्वेस्टमेंट किया है, ठीक है, वो तो पक्का करोड़पति बन चुके हैं, ठीक है। अगर आप ये स्टॉक में पेशेंस दिखाएंगे, आपको ये निराश कभी नहीं करेगा। ये स्टॉक में भी आपका इन्वेस्टमेंट अभी होना चाहिए, क्योंकि टू हंड्रेड मूविंग एवरेज के पास में आ रहा है, एक दिग्गज स्टॉक है, लार्ज कैप स्टॉक है, एफएमसीजी का मार्केट लीडर है फ्रेंड्स। अगर एफएमसीजी का बात करें और हम हिंदुस्तान यूनिलीवर का बात ना करें, ऐसा नहीं हो सकता फ्रेंड्स। ये ऐसे एफएमसीजी का मार्केट लीडर है, कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, ये स्टॉक में आपको इन्वेस्टमेंट करना ही चाहिए। आपका प्रोटेक्टेड रहेगा, आपका, आपका जो इन्वेस्टमेंट है इसमें बहुत प्रोटेक्ट रहेगा। और आप अगर इसको swingtrade में लेके चलेंगे, आपको 26% का गेन मिल सकता है, जो कि 2850 तक अगर आप इसमें बने रहेंगे तो आपको 26% का गेन मिल सकता है, जो कि सिक्स मंथ्स में आपका टारगेट अचीव हो सकता है। और कंपनी फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग स्टॉक है, जो कि आर ओ सी इसका 39 है, और डेट टू इक्विटी रेशियो के बारे में अगर बात करेंगे, ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है। और कंपनी ने इतना बड़ा गिरावट के बावजूद भी 19% का सी ए जी आर रिटर्न दिया फ्रेंड्स, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे एवेन्यू सुपरमार्ट। फ्रेंड्स, ये स्टॉक में आपको अभी इन्वेस्टमेंट करना ही चाहिए। मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि जब ये सब कंपनी जब 200 डे मूविंग एवरेज के पास में आ जाता है ना, उस टाइम पे हमें सोचना भी कभी भी नहीं, नहीं जरूरत नहीं है। यहाँ पे देखिए जब भी, भी ये स्टॉक 200 डे मूविंग एवरेज के पास में आता है तो थोड़ा ही दिन कंसोलिडेशन में रहता है, ज़्यादा दिन नहीं है, वन मंथ तक वही एक रेंज पे घूमेगा, उसके बाद में ऑल टाइम हाई अचीव करता है ये सारे स्टॉक, ठीक है। अभी 200 डे मूविंग एवरेज के पास में आ चुका है तो अभी ये स्टॉक को लेना चाहिए। ये स्टॉक का अगर डेट टू इक्विटी रेशियो के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे zero point zero four percentage का डेट है। अगर हम आरओसी की बात करेंगे, यहाँ पे 181 पे आरओसी चल रहा है, ठीक है, क्योंकि ये क्वालिटी स्टॉक है। क्वालिटी स्टॉक में प्रीमियम पे हमेशा ट्रेड होता है। ऐसा नहीं है कि आपको आरओसी 30 का आरओसी में डीमार्ट कभी मिल जाएगा, ऐसा कभी भी नहीं होने वाला है, ठीक है। जब से मैं मार्केट में देख रहा हूँ, डीमार्ट जब से लिस्टिंग हुआ है हायर प्रीमियम पे हमेशा ट्रेडिंग होता है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, जो कि आईटी सेक्टर का दिग्गज स्टॉक है। फ्रेंड्स ये स्टॉक में भी अभी वक्त आ चुका है, हमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, क्योंकि देखिए अभी 200 डे मूविंग एवरेज के पास में आ रहा है, ठीक है। स्टॉक एक बहुत बढ़िया स्टॉक है, फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग स्टॉक है। तो यहाँ पे 200 डे मूविंग एवरेज के पास में जब आ जाएगा, यहाँ पे आप इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं, जो कि 1120 के पास में, ठीक है, 1120 के पास में ये जब स्टॉक आ जाता है तो आप इन्वेस्टमेंट करके चलिए। अगर आपका लॉन्ग टर्म का गोल है तो उसमें आप ऐड करके चल सकते हैं। अगर आपको swingtrade के लिए लेना है तो आप swingtrade के लिए ले लीजिए, यहाँ से लेके यहाँ पे ऑल टाइम हाई तक जब स्टॉक जाएगा तो उस टाइम पे आप प्रॉफिट बुकिंग कर लीजिए, 21% का गेन आपको मिल सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि सिक्स स्टॉक है। यहाँ पे पी फाइजर है। फ्रेंड्स ये स्टॉक में भी आपका इन्वेस्टमेंट होना ही चाहिए, क्योंकि ये स्टॉक डेट फ्री कंपनी है, कंपनी का ऊपर इतना ज़्यादा डेट नहीं है, तो 0.02 परसेंटेज का डेट है। अगर आरओसी के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे 23 परसेंटेज का आरओसी है, ठीक है। और कंपनी का ट्रैक रिकॉर्ड भी बहुत बढ़िया है, 10 साल में 14 परसेंटेज का सीएजीआर रिटर्न दिया है फ्रेंड्स। अभी अगर आप swingtrade के लिए स्टॉक को लेके चलते हैं, यहाँ पे ऑल टाइम हाई तक अगर स्टॉक में बने रहेंगे आपको 38 परसेंटेज का गेन मिल सकता है। फ्रेंड्स ये स्टॉक में अगर आपको एक साल भी लग गया ना तो भी मेरे हिसाब से 38 परसेंटेज कोई कम नहीं होता है, ठीक है। अगर आप 38% अगर एक साल भी मिल जाए बहुत अच्छा सा गेन होता है। तो इसीलिए आप ये स्टॉक को अपना पोर्टफोलियो में लेके चल सकते हैं, कोई भी हमें शक नहीं है स्टॉक में, ठीक है। यहाँ पे नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स। ये एक दिग्गज स्टॉक है, केमिकल स्टॉक में दिग्गज स्टॉक है, मार्केट लीडर है। ये मोनोपोली बिजनेस में है जो कि पीडीलाइट है। फ्रेंड्स इसके बारे में अगर बात करेंगे, यहाँ आरओसी अभी 29 पे ट्रेडिंग हो रहा है और कंपनी का ऊपर डेट लो डेट है जो कि 0.13 परसेंटेज का डेट है। अगर कंपनी का 10 साल का भी ट्रैक रिकॉर्ड देखेंगे, 10 साल में 32 परसेंटेज का सीएजीआर रिटर्न दिया है फ्रेंड्स ये स्टॉक में, बहुत बढ़िया सा Multibagger रिटर्न दिया है। तो इस हिसाब से मेरे हिसाब से ये स्टॉक को आपका पोर्टफोलियो में लेके चलना चाहिए। आप बोलेंगे 32 परसेंटेज में क्या होता है, 32 परसेंटेज में क्या होता है, अगर जो आप अगर ऐसा सवाल करेंगे ना तो मैं आपको आपको अभी बताना चाहता हूँ 32 परसेंटेज में हमारा कितना परसेंटेज का गेन होता है। अगर आप लॉन्ग टर्म में इन्वेस्टमेंट करते हैं या तो फिर आप swingtrade में भी लेके चलते हैं, ठीक है। आपको मैं ग्रो कैलकुलेटर ओपन कर लिया, क्योंकि थोड़ी देर के लिए आपको तो ये चीज़ कैलकुलेशन तो सबको पता रहेगा, जो न्यू न्यू जो नया फ्रेंड्स है तो उनको मैं ज़रूर यहाँ पे बताना चाहूँगा। यहाँ पे लमसम में हम गए, ठीक है। सपोज मैं एक लाख रुपए अभी इन्वेस्टमेंट करके चल रहा हूँ, ठीक है, मेरा एक लाख का इन्वेस्टमेंट है और यहाँ पे मेरा जो एक्सपेक्टेशन रिटर्न है यहाँ पे थर्टी परसेंटेज का है, ठीक है, थर्टी टू नहीं है, क्योंकि हमारा swingtrade में हमने थर्टी परसेंटेज का एक्सपेक्टेशन का यहाँ पे हमेशा बात करते हैं, ठीक है। अगर हम थर्टी परसेंट एक्सपेक्टेशन रखते हैं और एक लाख रुपए इन्वेस्टमेंट करते हैं, मैंने आपको बीस स्टॉक बता रहा हूँ, बीस स्टॉक में अगर पाँच पाँच हज़ार रुपये आप इन्वेस्टमेंट करके अभी छोड़ दिए, ठीक है, तो आप swingtrade करेंगे ना, तो थर्टी परसेंटेज की बात हो रहा है। अगर आप लॉन्ग टर्म में इसमें करेंगे तो ट्वेंटी फाइव परसेंट ले लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं। थर्टी परसेंट का हिसाब से अगर आप थर्टी ईयर्स के लिए इन्वेस्टमेंट करते हैं, कितना अमाउंट आपका बन रहा है देखिए, आप गिनती कीजिए, अभी आपके सामने है ट्वेंटी सिक्स करोड़ बन रहा है, ट्वेंटी सिक्स करोड़ नाइनटीन लाख बन रहा है, ठीक है। अगर आप ट्वेंटी ईयर्स ले लेते हैं, ट्वेंटी ईयर्स में आपका कितना बनता है यहाँ पे देखिए, ट्वेंटी ईयर्स में आपका वन करोड़ नाइन्टी लाख बन रहा है। ये प्रैक्टिकल हो सकता है, ऐसा नहीं कि नहीं होगा। जो बोलते हैं नहीं होगा, ऐसा कभी भी नहीं होता है, प्रैक्टिकली होता है। कैसे होगा तो आपको हमेशा कुछ चीज़ें आपको मानना ही पड़ेगा, क्योंकि स्टॉक में उसी टाइम पे आपको बाय करना है जब स्टॉक अभी करेक्शन पे मिल रहा हो, और आपको फोमो का चक्कर में नहीं रहना है। जब आपका टारगेट प्राइस आ जाएगा इमीडिएटली आप प्रॉफिट बुकिंग करके निकल जाएंगे, ठीक है। ये सब अगर मानेंगे तो आपको बढ़िया सा प्रॉफिट होगा, ठीक है। तो इसीलिए मैं कुछ चीज़ें अपना, मैं, मैं कुछ अपना जो ग्रुप में जो बंदे हैं तो मैं उनको, उनको टाइमली वहाँ पे बताता हूँ कौन सा राइट टाइम पे आपको प्रॉफिट बुकिंग करना है। कोई एक स्टॉक आपका पोर्टफोलियो में है, अगर आप राइट टाइम पे अगर अपना प्रॉफिट बुकिंग नहीं किए ना, तो फिर आपका टाइम वहाँ पे करेक्शन चला जाएगा। कंपनी गलत नहीं है, मैं पीडीलाइट के बारे में बता नहीं रहा हूँ गलत है, मैं आपको एग्जांपल के लिए बोला। अगर आप पीडीलाइट के बारे में बात करेंगे, यहाँ पे थर्टी परसेंट सी ए जी आर का हिसाब से अगर एक कंपनी में आप इन्वेस्टमेंट किए होते, तीस साल में आपका ट्वेंटी सिक्स करोड़ बना होता, ठीक है। लेकिन मैं, मैं इस कंपनी के अलावा और यहाँ पे, यहाँ पे swingtrade के बारे में भी बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो हर यहाँ पे पॉसिबल है, अगर आप, अगर आप डिसिप्लिन के साथ में ट्रेड भी करेंगे तो आपको swingtrade में भी बढ़िया सा गेन होगा, इसमें कोई शक नहीं है, ठीक है। क्योंकि मेरे साथ में जो जुड़े हुए हैं उनको भी हो रहा है, आपको भी हो सकता है, ठीक है। अगर कुछ भी आपको इशू है आप मेरे साथ में ज़रूर कांटेक्ट कर सकते हैं, वहाँ पे नंबर वहाँ पे डिस्प्ले में दिख रहा है। तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे यहाँ पे डिक्सन टेक्नोलॉजी में, अभी नेक्स्ट स्टॉक है डिक्सन टेक्नोलॉजी, ये एट्थ स्टॉक है। ये स्टॉक को भी अपना पोर्टफोलियो में लेना चाहिए, क्योंकि जब मोमेंटम में था तब मैं आपको अवॉइड कर रहा था, लेकिन अभी आपको बढ़िया सा करेक्शन पे मिल रहा है। ये स्टॉक को बिंदास लेके चल सकते हैं, कंपनी में कोई भी बुराई नहीं है। तो यहाँ पे थर्टी टू का आर ओ सी है। अगर कंपनी के बारे में बात करेंगे, डेट zero point three five percentage का डेट है और कंपनी एक बेहतरीन एक कंपनी है। अगर आप इसमें आप swingtrade करेंगे, यहाँ पे फोर्टी थ्री परसेंटेज का गेन मिलता है अगर आप ऑल टाइम हाई तक स्टॉक में बने रहते हैं तो, ठीक है। बढ़िया सा कंपनी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट कंपनी के बारे में बात करेंगे जो रिलैक्सो है।
फ्रेंड्स, अगर आप लॉन्ग टर्म में ये स्टॉक को अपना पोर्टफोलियो में लेना चाहते हैं तो लेके चल सकते हैं। बढ़िया सा स्टॉक है, आपको Multibagger रिटर्न देगा। इसने जो भी ये स्टॉक में इन्वेस्टमेंट किए हैं वो सब करोड़पति बन चुके हैं, इसमें तो कोई भी शक नहीं है। अगर आपको ये स्टॉक में ये लेवल पे मिल जाता है 1228 का लेवल पे, ये स्टॉक को आप बिंदास बाई कर लीजिए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लॉन्ग टर्म में बढ़िया सा रिटर्न आपको दे सकता है। नेक्स्ट स्टॉक, नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स। नेक्स्ट स्टॉक देखिए, आइसर मोटर है। फ्रेंड्स, मैं आपको ये बताना चाहूँगा, जिनके पास में आइसर मोटर है तो आप बिंदास होल्ड कीजिए, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। मुझे पता है ये स्टॉक 4600 तक जाने वाला है, तो क्यों जाने वाला है उसका पीछे का रीज़न भी है। मैं आपको पहले से भी बोला हूँ, इसमें अभी भी बताता हूँ। ये स्टॉक का जो टारगेट है 4600 तक जाने वाला है। तो लेकिन मैं आपको ये भी नहीं बोल रहा हूँ कि आप इमीडिएटली बाय कर लीजिए। कोई भी स्टॉक आप बाय करेंगे ना, मैं कितना भी स्टॉक बोल रहा हूँ, आप आपका फाइनेंशियली एडवाइजर से ज़रूर सलाह कर लीजिए। मेरा कहने पे आप एक भी स्टॉक बाय मत कीजिए, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है स्टॉक जब कंसोलिडेशन होता है तब उस टाइम पे आपको आपका फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लेके आपको जो भी स्टॉक रहेगा बाय करना रहेगा, ठीक है। क्योंकि मैं यहाँ पे जो भी स्टॉक बता रहा हूँ यहाँ पे आपको एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बोल रहा हूँ, ठीक। तो ये जो स्टॉक है ये स्टॉक में भी आपका पोर्टफोलियो में होना चाहिए। अगर आप इसको अपने पोर्टफोलियो में लेके चलते हैं, इमीडिएट टारगेट आपको यहाँ पे swingtrade में यहाँ तक का अचीव हो सकता है। अगर इमीडिएट टारगेट की बात करेंगे यहाँ पे 10-15 दिन में ये आप देखिए यहाँ पे टेन परसेंटेज का गेन मिल जाएगा, ठीक है। अगर एक महीने में भी टेन परसेंटेज का गेन मिलता है, एक बेहतरीन गेन है, ठीक है। लेकिन इसका जो टारगेट है यहाँ पे ये नहीं रुकने वाला है, स्टॉक बहुत ऊपर तक जाएगा, क्योंकि उसका पीछे का रीजन भी है। मैंने वो वीडियो में बताया हूँ, स्पेशल वीडियो में, वो वीडियो जाके जरूर देख लीजिए। इसी चैनल पे ऑलरेडी पहले भी बनाया हूँ। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, ये जिलेट है। जिलेट कंपनी ऐसा हो ही नहीं सकता है कि ये स्टॉक ऊपर नहीं जाएगा। जिनका मन में शौक हो रहा है जिलेट को सेल करने के लिए, जो भी सोच रहे हैं आप सेल कर सकते हैं, लेकिन मैं सेल करने वाला नहीं हूँ, ठीक है। मेरा पोर्टफोलियो में अभी भी है जिलेट, जिलेट को मैं अभी भी लेके चलता हूँ, ठीक है। मार्केट को डोमिनेट करके रखा हुआ है जिलेट। आपको क्या लग रहा है जिलेट कंपनी पुराना कंपनी है, ठीक है। और यहाँ पे क्या पैटर्न बन रहा है आप खुद देखिए, यहाँ पे भी एक यहाँ पे reverse head and shoulder pattern बन रहा है, ठीक है। तो वहाँ पे ऊपर भी एक reverse, reverse head and shoulder pattern है, कप विथ हैंडल पैटर्न है। तो आपको क्या लगता है ये स्टॉक नहीं जाएगा ऊपर? तो ये स्टॉक को भी अपना पोर्टफोलियो में लेके चल सकते हैं, ये आपको बढ़िया सा रिटर्न दे सकता है फ्रेंड्स। इसका R O C fifty one percentage का आर ओ सी है। यहाँ पे एक केमिकल स्टॉक है फ्रेंड्स, यहाँ पे बिनती ऑर्गेनिक्स है। बिनती ऑर्गेनिक्स को भी आप अपना पोर्टफोलियो में लेके चल सकते हैं। यहाँ पे मुझे ऐसा लगता है ये स्टॉक का इमीडिएट आपको कुछ दिन में ये आपको ये गेन दे सकता है। ये स्टॉक में अगर कोई swingtrade लेना चाहता है, अगर इमीडिएट गेन के लिए अगर कोई भी swingtrade लेना चाहता है, यहाँ पे आप ले लीजिए। और इसका टारगेट यहाँ पे 2112, आपको टेन परसेंटेज का गेन एक मंथ में मिल जाएगा, ठीक है। ये ऐसा पैटर्न यहाँ पे डेवलप हो रहा है, मुझे ऐसा लगता है वन मंथ में आपको ये टेन परसेंटेज का गेन मिल सकता है, क्योंकि मैंने पहले भी बताया था आपको प्रिंस पाइप में भी बताया था, प्रिंस पाइप भी टारगेट अचीव हुआ, ठीक है। तो ऐसा सब छोटा छोटा गेन मिलता रहता है, लेकिन अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए लेना है, लॉन्ग टर्म के लिए भी ये अपना पोर्टफोलियो में लेके चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स। यहाँ पे अल्कामाइन है, ये केमिकल स्टॉक है। ये स्टॉक में बहुत बड़ा Multibagger रिटर्न मिला है। मैंने अपना पोर्टफोलियो में भी रखा था, इसको सेल कर चुका हूँ क्योंकि मुझे एक बढ़िया सा रिटर्न पे मैंने सेल किया। अगर कोई ये स्टॉक में बाइंग करना चाहता है, अभी भी ये अपॉर्चुनिटी है और इसका टारगेट क्या रहेगा उसके बारे में भी बात करेंगे फ्रेंड्स। इसका टारगेट आप यहाँ तक लेके चल सकते हैं, ठीक है। आप अगर यहाँ तक लेके चलते हैं 4734 तक, अभी से अगर वहाँ तक का टारगेट देखते हैं ये स्टॉक में एक 52 परसेंटेज का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। केमिकल स्टॉक है, ये 10 साल में 68 परसेंटेज सी का रिटर्न दिया है। अगर आरओसी के बारे में बात करेंगे 55 परसेंटेज का इसमें आरओसी है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, जो कि निप्पन एसेट मैनेजमेंट कंपनी है। तो इस कंपनी में अगर आपका इन्वेस्टमेंट नहीं है, अगर आप सोच रहे हैं अपना पोर्टफोलियो में लेने के लिए, तो भी लेके चल सकते हैं। फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग स्टॉक है। तो यहाँ से लेके अगर यहाँ तक का अगर अपना पोर्टफोलियो में लेके चलते हैं, आपको 43 परसेंटेज का गेन मिल, मिल सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। फ्रेंड्स वीडियो में आखिर तक जरूर बने रहिए, क्योंकि आखिर में जो वीडियो जो स्टॉक में बताने वाला हूँ वो बहुत बड़ा रिटर्न देने वाला है, ठीक है। वो स्मॉल कैप स्टॉक है और बेहतरीन रिटर्न मिलेगा, तो इसलिए आप वीडियो में आखिर तक जरूर बने रहिए। ऐसा लगता होगा कभी कभी बोरिंग लगता होगा, लेकिन जो भी बोरिंग है ये चीज़ बताना आपको बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर हर एक चीज़ में डिटेल्सली आपको नहीं बताऊंगा, हो सकता है आपको Stock Market में फिर लॉस होगा, आप बहुत जल्दी निकल जाएंगे, ठीक है। मैं ये नहीं चाहता हूँ कि आपके साथ में हो। ये स्टॉक भी, भी अपना पोर्टफोलियो में लेके चल सकते हैं, इसका टारगेट 475 रख सकते हैं। ये स्टॉक में आपको 44 परसेंटेज का गेन मिल सकता है एक साल में। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि इंडिया मार्ट है। फ्रेंड्स ये स्टॉक अगर आपका पोर्टफोलियो में है ना, आप अगर परेशान में है, अगर आप सोच रहे हैं कि ये स्टॉक खराब हो गया, इसका फंडामेंटली ये क्यों गिरते जा रहा है, ऐसा बिल्कुल मत सोचिए। कभी-कभी ऐसा स्टॉक में कंसोलिडेशन होता है, लेकिन वो फिर भी ऑल टाइम हाई अचीव करते हैं, ठीक है ना। तो इसीलिए अगर ये भी आपका पोर्टफोलियो में है तो आपको होल्ड करना ही पड़ेगा, क्योंकि अगर आप सोचेंगे कि ऐसा कंसोलिडेशन में था मैं मारुति को सेल कर देता, आज की डेट पे आप फिर रिग्रेट करेंगे। मारुति अभी ऑलरेडी दो मतलब उसका ब्रेक ब्रेकआउट हो चुका है, ठीक है ना। मारुति अभी कुछ दिन में ऑल टाइम हाई भी अचीव करेगा, ठीक है। तो इसीलिए आपका पोर्टफोलियो में अगर है तो आप इसको होल्ड करके चलिए। अगर अभी आप लेके चलेंगे, अगर ऑल टाइम हाई तक अगर स्टॉक में आप बने रहेंगे तो आपको 99 परसेंटेज का गेन मिल सकता है। हो सकता है इसमें आपको एक साल लग जाए, ठीक है, हो सकता है इसमें दो साल भी लग जाए, क्योंकि Stock Market है, यहाँ पे कोई भी गारंटी नहीं दे सकता आपको, ठीक है। यहाँ पे जो भी आपको गारंटी देता है वो आपको, मैं क्या बोलना चाहूँगा, वो आपको झूठ बोल रहा है, ठीक है, उससे ज़्यादा और मैं कुछ नहीं बोल सकता। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे प्रिंस पाइप के बारे में बता रहा हूँ। प्रिंस पाइप में अगर आप लेके चलते हैं ना, यहाँ पे आपको इमीडिएट गेन मिल सकता है, इमीडिएट गेन मिलेगा, ठीक है। आपका इमीडिएट जो टारगेट रहेगा 858 तक आप लेके चलेंगे और यहाँ पे आप पोजीशन बनाते हैं, अगर वहाँ तक का टारगेट देखते हैं, यहाँ पे 25 परसेंटेज का गेन मिलता है। फ्रेंड्स अगर 25 परसेंटेज का गेन अगर सिक्स मंथ्स में अचीव हो जाता है, कोई बुरा नहीं है मेरे हिसाब से, ठीक है। और ये कंपनी फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग कंपनी है, क्योंकि कंपनी का मार्केट कैप के बारे में अगर बात करेंगे 7,500 करोड़ का मार्केट कैप है, आर ओ सी 28 का आर ओ सी है, डेट ऑलमोस्ट लो डेट है, 0.14 परसेंटेज का डेट है। तो ये कंपनी को भी अपना पोर्टफोलियो में लेके चल सकते हैं। नेक्स्ट कंपनी के बारे में बात करेंगे, पीजीएचएल है। पीजीएच पीजीएचएल में बहुत सारे फ्रेंड्स परेशान हो चुके हैं, बहुत सारे लोग परेशान हो चुके हैं, लेकिन मैं अभी भी अपना पोर्टफोलियो में रखा हूँ और मुझे पता है ये स्टॉक फिर से ऑल टाइम हाई अचीव करेगा। कंपनी फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग कंपनी है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है मुझे। अगर आपको कोई तकलीफ है आप सेल कर सकते हैं, मैं किसी को बोल नहीं सकता हूँ कि आप अपना पोर्टफोलियो में रखो, लेकिन मैं तो अपना पोर्टफोलियो में लेके अभी भी चलता हूँ। मुझे पता है ये एक दिन ऑल टाइम हाई अचीव करेगा, उसमें मुझे कोई भी शक नहीं है, ठीक है। अभी अगर आप इस स्टॉक को लेके चलेंगे आपको 51 परसेंटेज का गेन मिल सकता है। हो सकता है आपको छः महीने लगे, हो सकता है एक साल भी लगे। आपको एटीन स्टॉक के बारे में बताना चाहूँगा जो कि पराग मिल के। फ्रेंड्स ये स्टॉक में अगर आपका पोर्टफोलियो में नहीं है तो ये एक छोटा सा कंपनी है, one thousand seven seventy two crore का मार्केट कैप है। अगर डेट के बारे में बात करेंगे, लो डेट कंपनी है, जो कि कंपनी के ऊपर zero point three two percentage का डेट है। इसका वीडियो भी मैंने कुछ दिन पहले बनाया हूँ, अगर आपने नहीं देखा है वो वीडियो जाके जरूर देख लीजिए। यहाँ पे पराग मिल का मैंने वीडियो यहाँ पे कहीं पे बनाया था, यहाँ पे, ठीक है। तो अगर आपने नहीं देखा है वो वीडियो जाके जरूर देख लीजिए। सबका वीडियो अलग अलग बना हुआ है। मेरे हिसाब से आप कोई भी स्टॉक बाय करेंगे ना, उसका वीडियो एक बार जरूर देख लीजिए, उसी बेसिस पे आपको बढ़िया सा एनालिसिस मिलेगा, उसी हिसाब से आप बाय कीजिए। क्योंकि मैं पाँच मिनट में इतना सारा स्टॉक को कवर करने से पूरा डिटेलली आपको बता नहीं सकता हूँ, ठीक है। तो ये स्टॉक को भी अपना पोर्टफोलियो में लेके चलना है, तो आपको इसमें भी एक बढ़िया सा रिटर्न मिल सकता है। इसका टारगेट के लिए काइंडली आपको ये वीडियो देखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये वीडियो जरूर देख लीजिए यहाँ पे, ठीक है, पराग मिल का। तो इसमें आपको टारगेट मिल जाएगा, कि बहुत बड़ा टारगेट मिलेगा फ्रेंड्स, ठीक है। नेक्स्ट कंपनी के बारे में बात करेंगे जो कि आफेल इंडिया है। फ्रेंड्स ये स्टॉक में ऑलरेडी मैं पोजीशन में हूँ, अभी भी मैंने सेल नहीं किया हूँ। अभी आपको क्यों बोल रहा हूँ, कंपनी फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग कंपनी है और यहाँ पे बढ़िया सा रिटर्न दे सकता है शॉर्ट टर्म में, ठीक है। मैंने पहले से भी बताया था और यहाँ पे जिन्होंने लिया था उनको गेन भी मिला है। अभी भी मैं बोलता हूँ, अगर अभी ये स्टॉक में आप पोजीशन बनाएंगे तो यहाँ पे अगर पोजीशन बना के चलते हैं, आपको टारगेट क्या रहेगा, टारगेट आप नोट कर लीजिए, जो कि 1650 का लेवल पे आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ तक जा सकते हैं, जो कि 1685, 1685 तक अगर स्टॉक में आप बने रहेंगे आपको 38% परसेंटेज का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स। अगर 38% परसेंटेज का गेन अगर एक साल भी लग जाए तो क्या बुरा होता है फ्रेंड्स। मेरा जो एक्सपेक्टेशन है, मैं हमेशा आपको बताता हूँ थर्टी टू फोर्टी परसेंट। अगर थर्टी परसेंट का एक्सपेक्टेशन आपने मीट कर लिया ना, तो आपका पोर्टफोलियो टू एंड हाफ ईयर्स में डबल हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट गेन हो जाएगा, ठीक है। फाइव ईयर्स में आपका पोर्टफोलियो फोर टाइम्स हो जाएगा। ये पॉसिबल है, ये swingtrade में पॉसिबल है, क्योंकि मैं लास्ट फाइव ईयर्स में कर रहा हूँ, मुझे पता है, तभी तो मैं बता रहा हूँ आपको, नहीं तो मुझे कैसे कॉन्फिडेंट होता।
यहाँ पे एजिस लॉजिस्टिक है फ्रेंड्स, ये स्टॉक में अपना पोर्टफोलियो में लेके चल सकते हैं। इसमें एक बढ़िया सा गेन आपको मिल सकता है। अप्रोक्सीमेटली इसमें 80 परसेंटेज का गेन मिलेगा। अगर ऑल टाइम हाई तक अगर स्टॉक में आप बने रहेंगे तो यहाँ से लेके ऑल टाइम हाई तक का अगर हम कैलकुलेशन करेंगे स्टॉक में, आपको 77 परसेंटेज का गेन मिलता है फ्रेंड्स, ठीक है। अगर 77 परसेंटेज का गेन अगर एक साल से ज़्यादा भी लग जाए, मेरे हिसाब से कोई बुरा नहीं है। कंपनी फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग कंपनी है, जो कि इसका आर ओ सी सिक्सटीन है, लो डेट कंपनी है, zero point three one percentage का डेट है। ये जो भी स्टॉक मैंने बताया फ्रेंड्स, ये सारे स्टॉक स्टडी पर्पज़ के लिए बताया। तो कोई भी स्टॉक में आप अपना पोजीशन बनाएंगे, आप खुद का एनालिसिस का बेस पे पोजीशन बनाइए, क्योंकि Stock Market में रिस्क ज़रूर होता है, तो रिस्क को हम इग्नोर नहीं कर सकते हैं। लेकिन रिवार्ड भी बहुत अच्छा होता है, उस चीज़ को भी अपने ध्यान में रखना पड़ेगा। बहुत अच्छा रिवार्ड मिल सकता है, जो कि एफडी में हमें 10 साल में अपना पैसे डबल होता है, जो कि 6-7 परसेंट का सालाना यहाँ पे एफडी में रिटर्न मिलता है। लेकिन यहाँ पे अगर हम रिस्क को थोड़ा सा कैलकुलेटिव करके रिस्क को लेते हैं, हमारा पोर्टफोलियो ढाई साल में डबल होता है और पाँच साल में चार गुना भी हो सकता है। अगर आपको कुछ भी सवाल है फ्रेंड्स, यहाँ पे व्हाट्सअप का नंबर दिया हुआ है स्क्रीन पे, आप मेरे साथ में ज़रूर पर्सनली कांटेक्ट कर सक-, कर सकते हैं। अगर कुछ भी सवाल रहा तो पर्सनली आप मुझसे पूछ सकते हैं फ्रेंड्स। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया, वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।